Hello everyone, welcome to only IAS. Date है आज की ट्वेल्थ अक्टूबर 2020 और स्वागत है आपका Prelim Booster News Discussion में। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है आप सभी के लिए। OnlyIAS के तरफ से कुछ बैचेस अनाउंस किए जा रहे हैं जो कि फोर्टीन अक्टूबर से स्टार्ट हो रहे हैं। इसमें सबसे पहला है मेंस के लिए complete package, comprehensive solution to mains के अंदर में। इसके अलावा एक प्रीलिम्स का पैकेज है जिसको केवल प्रीलिम्स की अभी तैयारी करनी है फटाफट से, कॉम्प्रिहेंसिव सॉल्यूशन टू प्रीलिम्स उसके लिए है। और जिसको अभी से पूरे के पूरे यूपीएससी की प्रिपरेशन करनी है और उसको 2021 को टारगेट रखते हुए अपनी प्रिपरेशन को अलाइन करना है एक डायरेक्शन में, उनके लिए कॉम्प्रिहेंसिव सॉल्यूशन टू यूपीएससी है। इन सभी बैचेस में आपको प्रॉपर गाइडेंस, सारे study material, video lecture series और साथ ही साथ आपके स्टडी मटेरियल्स वो सब मिलेंगे और टेस्ट सीरीज़ का भी प्रावधान इन सभी जगहों पर किया गया है। आपको इन कोर्सेज को देखने के लिए आपको जाना है video dot only I S dot in पे। आज का हमारा पहला आर्टिकल है रुद्रम से related. Defence research and development organisation मतलब कि डीआरडीओ ने रुद्रम का फ्लाइट टेस्ट कंडक्ट किया था और इसको सक्सेसफुली टेस्ट किया है। रुद्रम एक न्यू जनरेशन का एंटी रेडिएशन मिसाइल है, ठीक है। बात करते हैं एंटी रेडिएशन मिसाइल है क्या। वैसे तो आप ये भी समझिए रुद्रम जो है वो इंडिया का पहला इंडिजीनियसली बिल्ट रेडिएशन मिसाइल है जो कि एयर टू सरफेस मिसाइल है, ठीक है। मतलब कि ये इसको मान लो किसी भी फाइटर एयरक्राफ्ट के साथ, for example S U thirty M K one के साथ लगा दिया गया और ऊपर पूरा फाइटर एयरक्राफ्ट उड़ रहा होगा और वहाँ से किसी भी एक ऐसे सोर्स को डिस्ट्रॉय करना है जो कि रेडियो वेव्स एमिट करता होगा या फिर रेडार होगा, कम्युनिकेशन का कोई भी एसेट होगा, उन सबको मार गिराने के लिए ये एंटी रेडिएशन मिसाइल रुद्रम बनाया गया है। इसमें जैसा कि मैंने बात किया है, डिज़ाइन ही इस हिसाब से किया गया है कि ये सामने वाले के रेडार, मतलब जो भी दुश्मन देश है या फिर जो भी सामने जिसको हमें ध्वस्त करना है, उनका रेडार सिस्टम हो, कम्युनिकेशन सिस्टम हो, ऐसी कुछ भी चीज़ हो या फिर दूसरी रेडियो फ्रिक्वेंसी के कोई भी सोर्सेस हों, उनको सबसे पहले डिटेक्ट करे। डिटेक्ट करने के बाद ट्रैक करे, उनको न्यूट्रलाइज कर दे कि वो हमारे यहाँ के कोई भी सिस्टम्स को पढ़ ना पाए। एक्चुअल में क्या होता है ना कि एक बड़े से स्पेक्ट्रम, मतलब कि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में लड़ाइयाँ होती हैं। जैसे कि सामने वाला देश है, अब देश ए ने क्या किया, कंट्री बी थी, इनके रडार सिस्टम को पकड़ लिया कि अच्छा ये रडार सिस्टम यहाँ लगा है, इस रडार सिस्टम से तो ये हमारे इन इन सोर्सेज को डिटेक्ट कर लेंगे, ठीक है, ये मिसाइल हमने दागा, ये भी ये तो पढ़ लेंगे, इसीलिए इनके इस रडार सिस्टम को तोड़ दो पहले। समझ लो यही काम करता है ये रुद्रम। और भी फीचर्स की अगर हम बात करते हैं तो ये इसके अंदर एक तो इनर्शियल नेविगेशन सिस्टम है। इसका मतलब क्या है कि इसके अंदर एक कंप्यूटराइज्ड मैकेनिज्म है जिसके अंदर वो किसी भी ऑब्जेक्ट के पोजीशन को डिटेक्ट करता है। अगर वो अपना पोजीशन चेंज कर भी ले तो वो उसके अकॉर्डिंग अपना पाथ भी सेट कर लेता है। चूँकि ये रुद्रम जीपीएस इनेबल्ड है तो उसके हिसाब से ये सब कुछ ट्रैक कर लेता है। साथ ही साथ इसमें पासिव होमिंग हेड का भी फीचर है।
क्या मतलब होता है इसका? ये एक ऐसा सिस्टम है जिसमें कोई भी रेडियो फ्रिक्वेंसी का सोर्स है, उस टारगेट को ये डिटेक्ट करने की क्षमता रखता है, उनको उन टारगेट्स को इंगेज करने मतलब उनको डिस्ट्रॉय करने की क्षमता रखता है। साथ ही साथ इसका ऑपरेशनल रेंज जो है वो 100 किलोमीटर से ज़्यादा है। ये एग्जैक्ट क्यों नहीं बताया? हम लोगों ने देखा है कि बहुत सारे मिसाइल का रेंज हम स्प्लिट कर देते हैं कि 270 किलोमीटर्स है। इसका तीन, ये 100 किलोमीटर से ज़्यादा इसलिए है क्योंकि ये डिपेंड करता है फाइटर जेट के पैरामीटर्स पर कि फाइटर जेट कितनी तेज़ी से उड़-, उड़ान भर रहा है, उसके स्पीड को भी तो एड ऑन करेगा नहीं ये, उसके हिसाब से थोड़ा और दूर जा सकता है। इसीलिए रेंज डिस्कस किया है कि 100 किलोमीटर से तो ज़्यादा ही जाएगा। अगला आर्टिकल हमारा विज्ञान ज्योति से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में department of science and technology ने और आईबीएम इंडिया ने, इन दोनों लोगों ने मिलकर एक कोलैबोरेशन के साथ कुछ इनिशिएटिव्स स्टार्ट किए हैं, अनाउंस किए हैं। इसमें से एक तो है विज्ञान ज्योति और एक है engage with science. Engage with science जो है वो विज्ञान प्रसार के अंतर्गत एक प्रोग्राम है। बात करते हैं इन सभी चीज़ों का। सबसे पहले हम बात करते हैं विज्ञान ज्योति का। विज्ञान ज्योति 2019 में लॉन्च किया गया था ministry of science and technology के अंदर में। इसमें बेसिकली नाइन्थ से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ने वाली जितनी भी लड़कियां हैं उनको कवर किया जाता है। इसका बेसिक एम यही है कि हम ऐसे जितनी भी मेरिटोरियस लड़की हैं उनको हम लोग डिटेक्ट करें, उनको एक लेवल प्लेइंग फील्ड प्रोवाइड करें स्कूल के अंदर ही, जिससे कि वो लोग फ्यूचर में जाके साइंस या टेक्नोलॉजी या फिर इंजीनियरिंग या फिर मैथमेटिक्स स्टेम के बेसिस पर ये लोग कैरियर परस्यू कर सकें। हायर एजुकेशन में ये इन्हीं स्टेम के ऊपर पढ़ाई कर सकें, अपने आप में रिलायंट हो सकें, सेल्फ रिलायंट बन सकें। इस पूरे प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करने के लिए जवाहर नवोदय विद्यालय जे एन वीज़ हैं जो कि 58 डिस्ट्रिक्ट्स में करंटली वर्क कर रहे हैं और अप्रॉक्सीमेटली 2900 स्टूडेंट्स के लिए ये लोग काम कर रहे हैं। बात करते हैं विज्ञान प्रसार की। Vigyan Prasar department of science and technology के अंदर एक ऑटोनोमस बॉडी है जिसका बेसिक पर्पज़ ये है कि हम लोग इंडिया के कल्चर में जो इंगेज विद साइंस की बात होती है, मतलब कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि इंडिया का साइंस है। हम लोग ये बोलते हैं ना, ये नुस्खे जो हैं वो इंडियन हैं। ऐसे नुस्खे या ऐसे साइंस जिसको हम बोल रहे हैं उन साइंसेस को पॉपुलराइज करने का बात होगा, ऐसे इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं। इसीलिए यहाँ पर एक और प्रोग्राम है engage with science. Engage with science एक प्रकार का इंटरैक्टिव प्लेटफॉर्म है जिसको ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म के ऊपर बनाया गया है। इसका भी बेसिक पर्पज़ यही होगा कि हम लोग हाई स्कूल स्टूडेंट्स को इनकरेज करें, उनको बोलें कि भाई साइंस एंड टेक्नोलॉजी में बहुत बढ़िया कैरियर है, उनको अपॉर्चुनिटीज़ दिखाएं और फिर उनको साइंस एंड टेक्नोलॉजी के कैरियर में आगे बढ़ाने की प्रेरणा दें। अगला आर्टिकल हमारा गोवा हर घर जल स्टेट के नाम पे सबसे पहला स्टेट बन गया है, इससे रिलेटेड है।
इसमें क्या होता है, हर घर जल स्टेट बनने का मतलब क्या है कि इन्होंने 100% फंक्शनल हाउस होल्ड टैप कनेक्शंस दे दिया है, मतलब F H T C, functional household tap connections. जितने भी रूरल हाउस होल्ड्स हैं या फिर जो भी है, उन सबके अंदर फंक्शनल टैप है, मतलब नल बना दिया है। और ये जल जीवन मिशन के अंदर में इन्होंने ये प्रोग्राम को फिक्स किया। जल जीवन मिशन की अगर हम बात करें तो ये हमारे यहाँ हर घर में एडिक्वेट ड्रिंकिंग वाटर और सेफ ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड करने की बात करता है। हर घर जल सभी रूरल हाउस होल्ड में 2024 तक ऐसे हाउस होल्ड टैप कनेक्शंस की बात करता है, जिसमें से गोवा जो है अब उसने ये काम ऑलरेडी कर लिया है। 2024 तक हमें हर जगह यहाँ पर जल जीवन मिशन के अंदर में ये हासिल करना है। अब बात ये भी है, गोवा छोटा स्टेट है, वहाँ पर ये अचीव करना हालांकि मतलब ऐसा तो नहीं बोलूँगा बहुत ईजी है, क्योंकि रूरल हाउस होल्ड तो यहाँ पर भी है, रूरल एरियाज़ यहाँ पर भी हैं, लेकिन स्टिल गोवा ने प्रोएक्टिव मेजर लेते हुए इसको काफ़ी पहले ही कर लिया, 2020 में ही कर लिया, जो टारगेट 2024 के लिए इंप्लीमेंट करने की बात की जा रही थी। इसका इंप्लीमेंटेशन जल शक्ति मिनिस्ट्री के अंदर department of drinking water and sanitation है, उन्होंने किया था। इसके अलावा फंडिंग पैटर्न की अगर हम बात करते हैं तो यूजुअली जो हिमालयन या नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं वहाँ पर नाइन्टी इस टू टेन का शेयर चलता है, मतलब 90% जो है इसका फंडिंग सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से आता है और 10% ऐसे हिमालयन या नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स करते हैं। जो दूसरे स्टेट्स हैं वहाँ पर 50-50 का काम चलता है और जो यूनियन टेरिटरीज हैं वहाँ पर 100% फंडिंग जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा दी जाती है। फीचर्स की बात करें इस स्कीम के अंदर में हम लोग कम्युनिटी अप्रोच पालन करते हैं। इसका मतलब ये है कि हम लोग पानी पाने के लिए, मतलब पानी की आवश्यकता या फिर पानी का जितना भी ज़रूरत है उसको पूरा करने के लिए हम लोग कम्युनिटी के साथ चलते हैं, उनको बताते हैं, उनको एजुकेट करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं कि इस मिशन का भाई देखो ये की कंपोनेंट है। हम साथ ही साथ इसमें सस्टेनेबल मेजर्स भी लेते हैं, जैसे कि हमने बोला कि ग्रे वाटर मैनेजमेंट करना है। ग्रे वाटर मतलब कि जो भी हमारे टॉयलेट फ्लश से या फिर बाथरूम का जो भी ऐसा वाटर होता है जिनको हम वापस से यूज़ कर सकते हैं किसी न किसी बेसिस पर, जैसे कि टॉयलेट का फ्लश है, ठीक है, या फिर वॉशरूम का पानी। आप सिंपल सा ये समझो कि वॉशरूम का पानी है, अगर ये अगर कहीं पर इकट्ठा हो जाए तो क्या हम उसको वापस से टॉयलेट के फ्लश में यूज़ कर सकते हैं? इस तरीके से होता है ग्रे वाटर मैनेजमेंट का काम। साथ ही साथ वाटर कंजर्वेशन या रेन वाटर हार्वेस्टिंग के साथ हर घर जल मिशन को इम्प्लीमेंट करने की बात की जा रही है। अगला आर्टिकल हमारा किर्गिस्तान में एक स्ट्रीट प्रोटेस्ट से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में यहाँ पर एक पार्लियामेंट्री इलेक्शन कंडक्ट किया गया था, लेकिन ऑपोजिशन पार्टी ने ये आरोप लगाया है कि इसमें धांधलेबाजी बहुत ज़्यादा हुई है। किर्गिस्तान का एक मैप ओरिएंटेशन में हम बात करते हैं, सेंट्रल एशिया का एकमात्र डेमोक्रेटिक कंट्री है ये। सेंट्रल एशिया के अंदर कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान, इतने आते हैं। अब यहाँ पर जो सेंट्रल एशिया का केवल डेमोक्रेसी है किर्गिस्तान, इसका बॉर्डर लगता है चाइना के साथ में। ये आप अपने आप में तो लैंडलॉक कंट्री है, इसका कैपिटल है बिश्केक। इसके अलावा यहाँ पर चाइना के द्वारा बहुत सारे रोड एंड रेल नेटवर्क्स बनाए गए हैं। ये किर्गिस्तान से होते हुए उज्बेकिस्तान तक जाता है। साथ ही साथ किर्गिस्तान के अंदर रशिया के द्वारा collective security treaty organisation C S T O host करने की बात की गई है और साथ ही साथ ये रशियन एयरबेस को भी होस्ट करता है। यहाँ पर एक बात का और ध्यान देना है कि कैस्पियन सी से केवल और केवल दो कंट्री ही बॉर्डर बनाती हैं सेंट्रल एशिया की, एक कजाकिस्तान है और दूसरा तुर्कमेनिस्तान है। साथ ही साथ यहाँ पर आप इस कंट्री के ऊपर थोड़ा सा गौर करिए, उज्बेकिस्तान जो है ये अपने आप में डबली लैंडलॉक्ड कंट्री है। डबली लैंडलॉक्ड कंट्री का मतलब ये होता है कि ये कंट्री अपने आप में तो लैंडलॉक्ड है ही है, साथ ही साथ जो इनके नेबरिंग स्टेट्स हैं वो अपने आप में भी लैंडलॉक्ड हैं। लैंडलॉक्ड में अब आप ये बोल सकते हैं कजाकिस्तान में तो ये कैस्पियन सी लग रहा है, ये लैंडलॉक्ड कैसे हो गया? ऐसा नहीं है, मतलब ओपन सी के साथ कनेक्शन होना चाहिए कि आप अगर यहाँ पर निकले तो आप पूरे विश्व में कहीं पर भी जा सकते हो। वो लैंडलॉक्ड ना होने का बात करते हैं। जैसे कि चाइना है, चाइना चूंकि उज्बेकिस्तान का बॉर्डर चाइना से नहीं लगता है, इसीलिए चाइना का इधर वाला रीजन जो है ईस्टर्न पोर्शन वो तो हमारे साउथ चाइना सी और इन सबसे लगता है जो कि ओपन सी है, तो इसलिए वो नहीं। साथ ही साथ यहाँ पर आप ये देखिएगा कि किर्गिस्तान ऐसा नहीं है या फिर इसमें से कोई भी कंट्री ऐसा नहीं है। अरेंजमेंट्स में आप इस तरीके से इसको याद कर सकते हैं कि एक बड़ी सी कंट्री है जिसका नाम है कजाकिस्तान, इसके नीचे दो छोटी-छोटी कंट्री आती हैं, ठीक। एक कंट्री है जिसका नाम है you Uzbekistan और दूसरे का नाम है के। यहाँ पर आप एक चीज़ का और ध्यान देखेंगे कि यहाँ पर जो यू है इसी के नीचे ही आएगा यू वाला जिसका नाम है तुर्कमेनिस्तान। तुर्क में जो you word use हुआ है यहाँ पर उज्बेकिस्तान के ठीक नीचे आता है, और जो एक बचा हमारा आखिरी में तजाकिस्तान, वो तजिकिस्तान किर्गिस्तान के नीचे है, ठीक है। तो किर्गिस्तान में भी वाई साउंड का प्रोनाउंस, ई का प्रोनाउंसिएशन होता है और ताजिकिस्तान में भी ई साउंड का प्रोनाउंसिएशन होता है। तो यहाँ पर ऊ वाले एक साथ हैं, ई वाले एक साथ हैं, मतलब एक नॉर्मल आपको बताया है। इसके अलावा बहुत सारे मेथड्स हैं, आप उनको याद कर सकते हो। अगला आर्टिकल हमारा एनिमल डिस्कवरीज 2019 और प्लांट डिस्कवरीज 2019 से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने और बोटैनिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने बहुत सारे नए एनिमल डिस्कवरीज और प्लांट डिस्कवरीज किए हैं 2007 से लेके अभी तक। उनके बारे में एक लिस्ट निकाली गई है। इस लिस्ट में एनिमल डिस्कवरी से रिलेटेड ये बताया गया कि जितने फॉनल स्पीशीज़ हैं, लगभग लगभग 368 नए फॉनल स्पीशीज़ मिले हैं, नए एनिमल स्पीशीज़ मिले हैं जो कि साइंस में आज तक पता ही नहीं थे। और इन 368 में से 116 जो है वो केवल इंडिया में ही पाए गए हैं। प्लांट डिस्कवरीज में भी इसी तरीके से 2019 की इस लिस्ट में 180 नए प्लांट्स मिले हैं जिसमें से 73 इंडिया से पाए गए हैं।
नंबर ऑफ प्लांट स्पीशीज़ जो हैं वो इंडिया के हिसाब से अभी तक पचास हज़ार बारह मतलब फिफ्टी थाउजेंड ट्वेल्व ऐसे स्पीशीज़ हैं जो कि पूरे वर्ल्ड का लगभग लगभग ट्वेल्व परसेंट फ्लोरल स्पीशीज़ बनाता है। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की बात करते हैं तो ये जूलॉजिकल रिसर्च और स्टडीज़ कंडक्ट करता है, जिसके बेसिस पर हम लोग इंडिया के अंदर जो भी फौना है उनको एक्सप्लोर करते हैं, उनके ऊपर सर्वे कंडक्ट करते हैं, रिसर्च देखते हैं। 1916 में इसका गठन किया गया था। इसका हेडक्वार्टर वेस्ट बंगाल के कोलकाता में है। इसका बेसिक फंक्शन जो है वो ministry of environment forest and climate change के अंडर ही होता है। साथ ही साथ अगर अब हम बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया की बात कर लें तो बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया में ये 1890 से स्टार्ट हुआ था। मतलब दोनों में अगर बात की जाए कौन पहले आया तो बीएसआई पहले आया है। ये भी काम तो ministry of environment forest and climate change के अंडर ही करता है। इसका बेसिक पर्पस क्या है, जैसे उसका जानवर के साथ था वैसे ही इसका फ्लोरल स्पीशीज़ के साथ होगा, प्लांट स्पीशीज़ के साथ होगा। उनको कंजर्व करना, नए नए रिसोर्सेज फाइंड करना, रिसर्च कंडक्ट करना, सर्वे कंडक्ट करना, यही सब बात है। और साथ ही साथ किन किन पेड़ पौधे का हम पेटेंट ले सकते हैं, कौन वल्नरेबल हो रहे हैं, कौन इंडेंजर्ड है, उनका जीन बैंक कैसे बनाना है, जर्म प्लाज्म कलेक्ट करना है। जर्म प्लाज्म मतलब कोई भी सीड्स, मतलब जर्म प्लाज्म वो होता है जो कि पेड़ पौधे को वापस से दोबारा से ग्रो करा दे। इसमें सीड्स, स्टेम्स कुछ भी हो सकते हैं जो कि प्लांट को दोबारा से ग्रो करने में मदद कर दे। अगला आर्टिकल हमारा round the clock RTGS facility से रिलेटेड है। आरटीजीएस मतलब real time gross settlement system. ये जो है आरबीआई ने ये अनाउंस किया है कि दिसंबर 2020 से हम इसमें इसको राउंड द क्लॉक मतलब 24 क्रॉस सेवन अनाउंस कर रहे हैं कि ये फंक्शनल होगा। फिलहाल अभी के टाइम पर अगर बात की जाए तो आरटीजीएस केवल बैंक के वर्किंग डेज में सुबह छः बजे से लेके शाम में सात बजे तक ही एप्लीकेबल होते हैं, मतलब तभी तक केवल हम कर सकते हैं, इसके बाद हम नहीं कर सकते हैं। आरटीजीएस में यूजुअली जो हमारे इंडियन बिजनेस होते हैं या फिर जो भी जिसको बड़ा ट्रांजैक्शन करना होता है, अप्रॉक्सीमेटली दो लाख के ऊपर का अमाउंट जो भी है, वैसा करना हो तो हम आरटीजीएस करते हैं। ठीक है, आरटीजीएस की थोड़ी सी और बेसिक डिस्कशन करते हैं। Real time transfer of funds, जो नाम है इसका आरटीजीएस की real time gross settlement system है, तो मतलब इसका ये है कि ऑन टाइम सेटलमेंट हो जाता है। मतलब अगर आपने किसी एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में अभी पाँच लाख रुपए भेजे हैं तो ये ऑन टाइम सेटल हो जाएगा, तुरंत आपके अकाउंट से पाँच लाख रुपए कटेंगे और सामने वाले के अकाउंट में पाँच लाख रुपए रिफ्लेक्ट होने लगेंगे। ठीक है, इसके अलावा कुछ और भी सिस्टम्स होते हैं जैसे कि आईएमपीएस है, एनईएफटी है, ये सब भी हम करते हैं, बट स्टिल एनईएफटी की जैसे बात करते हैं तो एनईएफटी में हम बहुत बड़े फंड की बात नहीं करते हैं। यहाँ पर एनईएफटी में क्या होता है कि इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र सिस्टम जो ये है, इसमें तुरंत तुरंत सेटलमेंट नहीं होता है। मान लो कि एक बैंक है एसबीआई, दूसरा बैंक है आईसीआईसीआई।
अब बहुत बार ऐसा होगा कि एसबीआई में ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो कि आईसीआईसीआई बैंक में कुछ पैसा ट्रांसफ़र कराना चाहते होंगे। तो ये एसबीआई बैंक ने क्या किया कि A person, B person, C person, D person, दो घंटे में जितने ऐसे पर्सन्स ने एक इकट्ठा अमाउंट भेजा कि हम सबको आईसीआईसीआई वाले अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है, वो इकट्ठा करते रहेंगे करते रहेंगे, दो घंटे बाद जितना भी होगा एड ऑन करके इकट्ठे आईसीआईसीआई बैंक में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो इसमें क्या होता है कि ऑन टाइम सेटलमेंट नहीं हो रहा है, बल्कि एक ड्यूरेशन पीरियड फिक्स है एनईएफटी में। यूजुअली दो आवर्स का ही ड्यूरेशन ये होता है। जनरली हम लोग एनईएफटी के अंदर में दो लाख रुपए तक के ही ट्रांजैक्शंस को देखते हैं, बट ऐसा आरबीआई के द्वारा कोई भी फिक्स नहीं किया गया है। ये बैंक टू बैंक वेरी करता है कि उनका कितना रिस्की परसेप्शन है इस चीज़ को लेते हुए और वो एनईएफटी में कितनी लिमिटेशन लगा सकते हैं। अगला आर्टिकल हमारा long term repo operation TLTRO से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक on tap targeted long term repo operation conduct किया था। ये ऑपरेशन क्या है? जैसे कि हमें पता है कि एक लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी ऑपरेशन होता है, एक ओपन मार्केट ऑपरेशन होता है। इन सभी ऑपरेशंस के अलावा जो आरबीआई के पास क्या कोई और टूल है जिससे वो रेपो रेट को बैलेंस कर सके या फिर थोड़ा सा बैंक को ये बता सके कि भाई अगर हम कुछ कम कर रहे हैं तो आप अपने जो अल्टीमेट कंज्यूमर्स हैं उन तक ये रेशियोज पहुंचा सको, इंटरेस्ट रेट को आप कम कर सको, उनको सस्ते में फंड अवेलेबल हो सके। तो क्या ऐसा कोई और मैकेनिज्म है? इसी चीज़ को पुष्टि करता है ये लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशन। क्या है, एक बार सभी के बारे में चर्चा कर लेते हैं। अगर हम बात करते हैं इन सभी चीज़ों की, जैसे कि एलएएफ या फिर ओएमओ क्या है, देखो क्या होता है कि बहुत बार बैंक्स के पास फंड की शॉर्टेज हो जाती है, पैसों की कमी हो जाती है, तो वो किससे उधार लेगा? वो सेंट्रल बैंक के पास जाता है, उसका दरवाज़ा खटखटाता है कि भाई हमें कुछ पैसे दे दो, बदले में ये लो, गिरवी के तौर पे, कोलैटरल्स के तौर पे गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ रख लो, ठीक है, हमने आपसे गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीदा था खूब सारा, ये गिरवी रख लो, हमें कुछ पैसे दे दो, बदले में जो इंटरेस्ट लगता है वो बता दो। ये जो इंटरेस्ट है इसको बोलते हैं रेपो रेट, ठीक है। ये एक ऐसा रेट है जो कि बैंक्स को पे करना पड़ता है जब भी ये सेंट्रल बैंक से पैसे उधारी में लेते हैं। तो अभी जो एलटीआरओ है ये क्या करता है कि ये लंबे समय तक के लिए सेंट्रल बैंक को बोलता है कि आप एक साल से लेके कम से कम तीन साल तक के लिए आप ऐसे कुछ बातों के लिए आप उधार दे दो बैंक्स को, ठीक है, और जो भी प्रिवेलिंग रेपो रेट है उसी रेपो रेट पर आप दे सकते हो या फिर थोड़े कम भी हो सकते हैं, मतलब सस्ते में भी आप दे सकते हो, और बदले में ऐसे ही गवर्नमेंट सिक्योरिटी आप ले लो जिनका टेन्योर ज़्यादा हो, ठीक है, या फिर जो इस टेन्योर के साथ मैच कर रहा हो, दो साल का अगर आप उधारी दे रहे हो तो दो साल के मैच्योरिटी पीरियड के साथ जो भी गवर्नमेंट सिक्योरिटी होगी आप वो गिरवी रख लेना। लेकिन जो लैफ और ओएमओ की हमने बात की, ये कुछ ऐसे सोर्सेज होते हैं ना जहाँ पर हम लोग कम ड्यूरेशन के लिए आरबीआई से पैसे लेते हैं। जैसे कि कोई बैंक है जिसको एक से अट्ठाईस दिन के लिए ही केवल उधारी चाहिए, तो फिर वो ये सारी चीज़ें यूज़ करते हैं। अब इसका मतलब क्या है? देखो क्या होता है, एक होता है हमारा शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट रेट। जब भी आप कम समय के लिए पैसे लेते हो तो यूजुअली जो आपका इंटरेस्ट रेट है वो ज़्यादा होता है। इसी जगह पर एक आता है पॉलिसी रेट। पॉलिसी रेट एक ऐसा रेट आप मान सकते हो कि जो कि हम लोग को जो एक एज ए अल्टीमेट कंज्यूमर है, मान लो कोई एक बैंक है एबीसी, ये अपने कंज्यूमर को जो भी रेट पर लोन वगैरह दे रहा है वो मान लो एक पॉलिसी रेट है उसका। एक होता है रेपो रेट, जिस रेट से आरबीआई बैंक्स को गिरवी दे रही है या कुछ भी पैसे दे रही है। इन दोनों में बहुत डिफरेंस हो जाता था, क्योंकि शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट रेट काफ़ी ज़्यादा होते हैं, एक से अट्ठाईस दिन के लिए ही लेते हैं और उसमें ये लोग अपना पॉलिसी रेट भी बढ़ा देते हैं, इनको अपना भी फ़ायदा निकालना होता है। इस चीज़ को कम करने के लिए हमने क्या किया, लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट रेट की बात की इस L T R O mechanism के अंदर में, जो कि यूजुअली थोड़े कम होते हैं। ये बैंक्स को इस तरीके से बोलेंगे कि भाई हमें तुरंत तुरंत नहीं चाहिए, ये लोग कम रेट पर पैसे लो, लेकिन आप नीचे कंज्यूमर तक भी इस रेट को पहुंचाओ, मतलब कि जो पॉलिसी रेट है उसको भी कम करो। इसका सीधा-सीधा मतलब यही है कि अगर हम ऐसे कुछ बात करते हैं जिसमें कि रेपो रेट के साथ-साथ हमारे जो पॉलिसी रेट हैं अल्टीमेटली वो भी कम हो जाए, उसमें कि ये ऑपरेशन है। और इस तरीके से हम ये हमें आ, ये ऑपरेशन ये दर्शाता है कि आरबीआई के पास केवल एलएएफ या फिर ओएमओ ऑपरेशन नहीं है, बल्कि आरबीआई केवल इन ऑपरेशन पर डिपेंडेंट भी नहीं है। जब ज़रूरत पड़ेगी आरबीआई अपने हिसाब से नए-नए स्टेप्स लेता रहेगा। फिलहाल यहाँ पर एक कुछ डिफ्रेंशिएशंस दी गई हैं एलटीआरओ और टर्म रेपो के बीच में। टर्म स्ट्रक्चर में डिफरेंस आता है एक से तीन साल और तीन से अट्ठाईस दिन का, और दोनों का ऑप्शन ई कुबेर प्लेटफॉर्म पर ही होता है। कोलैटरल के नाम पर दोनों एलएएफ के अंदर जो चलता है वही चलेगा। तो इस तरीके से कॉमन भी बहुत सारी चीज़ें हैं और डिफरेंसेस भी है। डिफरेंसेस बेसिकली टर्म स्ट्रक्चर और रेट्स पर है। फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं। रुद्रम जो है वो इंडिया का पहला indigenous anti radiation air to air missile है जो कि इंडियन एयरफोर्स को दिया गया है। बिल्कुल गलत, सब चीज़ तो सही है but air to air missile नहीं है, एयर टू सरफेस मिसाइल है, इसीलिए फॉल्स है। विज्ञान ज्योति जो है वो नाइन से ट्वेल्थ तक के गर्ल स्टूडेंट के लिए प्रोग्राम किया गया है, बिल्कुल सही ट्रू स्टेटमेंट है। किर्गिस्तान जो है वो कैस्पियन सी से बॉर्डर लेता है, नहीं, हमने देखा दो ही कंट्री हैं, एक ऊपर वाला कजाकिस्तान और एक सबसे नीचे वाला तुर्कमेनिस्तान, इसीलिए ये स्टेटमेंट भी फॉल्स हो जाता है। आरटीजीएस जो है वो जनरली फंड ट्रांसफ़र करता है दो लाख तक, नहीं, ये लॉन्ग मतलब दो लाख से ऊपर के पैसे बढ़ता है, इसीलिए ये भी फॉल्स है। टीएलटीआरओ एक ऐसा टूल है जिसमें सेंट्रल बैंक एक से तीन साल तक मनी बैंक्स को देती है और प्रिवेलिंग एमएसएफ रेट पर देती है, नहीं एमएसएफ रेट नहीं होता, रेपो रेट पर देती है, ठीक है, और यूजुअली थोड़े और सस्ते दामों पर भी देती है क्योंकि लॉन्ग टर्म के लिए दे रही है, इसीलिए ये स्टेटमेंट भी फॉल्स है। आपको कोई भी पीडीएफ्स अगर डाउनलोड करने होते हैं इन वीडियोस से रिलेटेड तो आप हमारे Telegram channel only I S nothing else से डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली आपको टेलीग्राम पर जाना है और वहाँ पर only I S nothing else search करना है। ये इमेज आप ज़रूर से देखिएगा, ये इमेज का जो भी चैनल होगा आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, आपको सभी पीडीएफ्स वहाँ पर अवेलेबल मिल जाएंगे। तो बस आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you very much for listening it very patiently friends, have a nice day.